नमस्कार, डेट है आज की 7 अप्रैल 2024 और आज जो था वो कंडक्ट किया गया था पीजीटी हिंदी का पेपर। पीजीटी हिंदी का पेपर जो था वो कंडक्ट किया गया था। ये पेपर वन और पेपर टू में जो था वो कंडक्ट किया गया था। पेपर वन जो था वो मॉर्निंग सेशन में कंडक्ट किया गया था, 10 से 11 बजे के बीच में इसको कंडक्ट किया गया था। अब इसी पेपर को हम डिस्कस करेंगे और देखिए पहले ही हम डिस्कस कर लेते हैं कि पेपर तो काफ़ी टफ था। अगर हम बात करें प्रीवियस हमने जो अभी तक पेपर देखे थे उनके मुकाबले में ये पेपर काफ़ी टफ था और अभी टफ लेवल के लिए ही तैयार रहना था। हम देखेंगे कि हमने क्या क्या यहाँ से डिस्कस कर रखा था और क्या क्या डिस्कस नहीं कर रखा था। सबसे पहला क्वेश्चन देखेंगे हम, बोलते हैं which of the following organisation estimates the national income of in India. तो बोलते हैं कि कौन सा संगठन भारत में राष्ट्रीय आय का अनुमान लगाता है। ये क्वेश्चन आसान था, आप सी एस ओ इसका सही कर देते, सेंट्रल स्टैटिकल ऑर्गेनाइजेशन, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन जो है इसका सही आंसर होना था। एच पी एस एस सी ने भी बहुत बार ये क्वेश्चन पूछ रखा है जब H P S S C paper conduct करवाता था। आगे बोलते हैं कि फाइव ईयर प्लान दिए गए हैं आपको, इनकी थीम और ऑब्जेक्टिव आपने ध्यान रखना है कि कौन सा था। हिंदी में ही डिस्कस करेंगे चाहे, क्योंकि हिंदी का पेपर था तो हम हिंदी में ही देखते हैं। यहाँ पर नौवीं योजना दी गई है, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं योजना जो है वो दी गई है। यहाँ पर ऑप्शन ए जो है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। नौवीं योजना जो है वो तीसरे के साथ मैच करेगी, ऐतिहासिक विषमता का कम करना तथा समृद्धि इसका सही होगा। और बी की अगर हम बात करें दसवीं योजना, दसवीं योजना जो है वो पहले के साथ जो है वो मैच करेगी, जीडीपी की उच्च दर एवं गरीबी उन्मूलन। और अगर हम ग्यारहवीं की बात करते हैं तो ये इंक्लूसिव ग्रोथ या फिर यूँ कहेंगे समावेशी समृद्धि की बात करता है। और बारहवीं योजना जो है वो सतत एवं समावेशी तीव्र समृद्धि की बात ये करता है, सस्टेनेबल और सस्टेनेबल और फास्टर इंक्लूसिव ग्रोथ की ये बात करता है। तो पहला इसका सही आंसर जो था वो हो जाना था उस हिसाब से, क्योंकि डी जो है वो दूसरे के साथ मैच होगा, सी जो है वो सी जो है वो चौथे के साथ और बी जो है वो पहले के साथ मैच होगा और ए जो है वो तीसरे के साथ मैच होगा। अगर हम आंसर सीरीज़ की बात करने करते हैं ना तो क्वेश्चन ही आगे पीछे होते हैं, सीरीज़ लगभग सेम रहती है। अगला क्वेश्चन बहुत ही आसान था, ये क्वेश्चन हमने बहुत बार डिस्कस कर रखा है अपने उत्तीर्ण सीरीज़ में, सफलता सीरीज़ में। बोलते हैं the permanent secretariat of SAARC, SAARC का परमानेंट सेक्रेटरीट जो है वो कहाँ पर स्थित है। अगर हम सार्क के परमानेंट सेक्रेटरीट की बात करते हैं तो ये कहाँ पर स्थित है, काठमांडू नेपाल में जो है वो स्थित है। हमने सार्क के बारे में पढ़ा है, इसके मेंबर कंट्रीज़ के बारे में पढ़ा है, वो सारे क्वेश्चन हमने डिस्कस कर रखे हैं। अगला क्वेश्चन भी आसान था। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, यहाँ पर बोलते हैं which one of the following country is not the member of BIMSTEC. तो बीमस्टेक के बारे में मैंने आपको बहुत बार उत्तीर्ण सीरीज में बता रखा है कि कौन कौन सी कंट्री जो है वो बीमस्टेक की मेंबर नहीं है। अब देखो बीमस्टेक के मेंबर्स के बारे में हम जानें कि कौन कौन से इसके मेंबर हैं। तो मैं फिर से हर एक मेंबर आपको बताऊंगा क्योंकि आने वाले टाइम में आपका भी कोई ना कोई पेपर जो है वो होगा। बीमस्टेक के मेंबर्स में हम बात करते हैं, इसमें भूटान जो है वो आता है, भूटान के अलावा बांग्लादेश इसमें आता है, बांग्लादेश के अलावा जो है वो इंडिया इसमें आता है, नेपाल भी जो है वो इसमें आता है, श्रीलंका जो है वो इसमें आता है, थाईलैंड जो है वो इसमें आता है, परंतु इंडोनेशिया इसमें नहीं आता। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा, ये इसका मेंबर नहीं है, इंडोनेशिया इसका मेंबर नहीं है। ठीक है जी, तो ये ऑप्शन ए सही आंसर हो जाना था। अगला क्वेश्चन देखिए, ब्रिक्स के बारे में पूछा गया है। ब्रिक्स के बारे में भी हमने बहुत बार उत्तीर्ण सीरीज में ही पढ़ रखा है।
बोलते हैं हेडक्वार्टर ऑफ ब्रिक्स बैंक कहाँ पर स्थित है हेडक्वार्टर ब्रिक्स बैंक का, तो इसका हेडक्वार्टर संघाई में स्थित है। ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट दी गई है पहली। दूसरे में बोलते हैं सऊदी अरबिया, इजिप्ट, यूएई और ईरान, इथोपिया, इन्होंने ब्रिक्स को जो है ज्वाइन किया है 2023 में। बिल्कुल सही बात है। हमने ये देखो, ये तो एक तो एलाइड की टेस्ट सीरीज में ये क्वेश्चन मैंने डिस्कस कर रखा है और डिटेल से हमने ये क्वेश्चन स्टेटमेंट बेस्ड डिस्कस कर रखा है। दूसरा ये उत्तीर्ण सीरीज में मैंने आपको बता बता कर किया था कि इन कंट्रीज ने जो है वो ब्रिक्स को ज्वाइन किया है, तो ये बिल्कुल सही बात है। आपका सऊदी अरबिया हो गया, इजिप्ट हो गया, यूएई हो गया, ईरान हो गया, इथोपिया हो गया, इन्होंने जो है वो क्या किया है, ब्रिक्स को जो है ज्वाइन किया है और ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट हो गई। तो दोनों की दोनों स्टेटमेंट सही हैं, both one and two statement are correct होगा, ऑप्शन ए सही आंसर है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं यहाँ पर B R I belt road initiative के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है। हमने बेल्ट रोड इनिशिएटिव के बारे में ये पढ़ा है कि ये चाइना का जो है वो एक इनिशिएटिव है। इसमें यही बोलते हैं कि often describe the twenty twenty first century silk road made up of a belt of over, यहाँ पर जो है वो मैरीटाइम भी, रोड भी, शिपिंग भी, सब कुछ है, तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। दूसरा बोलते हैं कि चाइना का ये मैरीटाइम सिल्क रोड है, इसको जो है वो स्ट्रेटेजिक एडवांटेज एट सी भी देखा जा रहा है कि चीन का समुद्री रेशम मार्ग है जिसमें समुद्र में जो है वो रणनीति लाभ को भी जो है वो बढ़-, बढ़ाता है ये। तो ये भी दोनों ही स्टेटमेंट्स जो हैं वो सही दी गई हैं, ऑप्शन ए सही आंसर। देखो कोई भी हमें दिक्कत लगती है किसी भी क्वेश्चन में तो आंसर की का हम ज़रूर इंतज़ार करेंगे कि जब आंसर की आएगी तो उसको हम डिस्कस करेंगे। आंसर की आपको TELEGRAM चैनल पर भी हम अपलोड करवा देंगे तुरंत जैसे ही कमीशन अपलोड करता है, तो at the rate all exam thirty one करके आप हमारा TELEGRAM चैनल जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं, बोलते हैं which one of the following statement is not true about the India's federal polity. तो इंडिया देखो, मैंने बहुत बार इंडिया का फेडरल पॉलिटी सिस्टम आपको समझाया है कि इसमें क्या होता है। तो यहाँ पर ना जब not true पूछा गया है ना तो थोड़ा सा टफ हो जाएगा। लास्ट से हम ऑप्शन डिस्कस करते हैं। छठा शेड्यूल तो हमने अभी बहुत बार रिवाइज किया है, तो छठा शेड्यूल ये तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट दी गई है। अब देखो सुपरमेसी होती है कॉन्स्टिट्यूशन की, हमारा संविधान जो है वो सबसे ऊपर है, ये भी बिल्कुल सही बात है, संविधान सबसे ऊपर है इंडिया में। आगे बोलते हैं कि यहाँ पर केंद्र और राज्यों के बीच में शक्तियों का विभाजन होता है। देखो यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन होती, होती है पावर की स्टेट और सेंटर के बीच में, तो ये भी सही है। आगे बोलते हैं existence of two level of government, अगर डाउटफुल लग रहा है मुझे तो ये हो सकता है, अदरवाइज यहाँ पर टू लेवल ऑफ गवर्नमेंट है, जैसे कि स्टेट लेवल की गवर्नमेंट है, सेंट्रल लेवल की गवर्नमेंट है। तो देखते हैं कि कौन सा जो है वो सही होगा इनमें से, कमीशन किसको प्रायोरिटी देता है। अब अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं यहाँ पर आठवें क्वेश्चन में बोलते हैं the Lahore session of Congress pass the resolution declaring Purna Swaraj to be Congress objective in 1927। बिल्कुल भी नहीं, 1927 में तो ये बात हुई ही नहीं थी। ये बात कब हुई थी? लाहौर सेशन में ही हुई थी, परंतु 1929 का ये सेशन था। ये बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। दूसरे में बोलते हैं civil disobedience movement was started in 1922, कि ये जो सविनय अवज्ञा आंदोलन था ये कब स्टार्ट हुआ था? 1922 में स्टार्ट हुआ था। बेसिक जीके का, बेसिक मतलब हिस्ट्री का क्वेश्चन था आपका सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के बारे में। देखो ये जो सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ था ना, ये 1930 में स्टार्ट हुआ था।
बेशक ये मार्च में ही स्टार्ट हुआ था, परंतु मार्च 1930 में जो था वो स्टार्ट हुआ था डांडी मार्च के साथ। तो ये आप बिल्कुल गलत कर देते, तो दोनों ही स्टेटमेंट गलत हो गई। स्टेटमेंट वन is incorrect और स्टेटमेंट टू is incorrect, तो option B both statement one and two are incorrect हो जाएगा, दोनों ही गलत हैं। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं permanent settlement was introduced by, आसान क्वेश्चन था ये भी। बोलते हैं ये किसके द्वारा इंट्रोड्यूस की गई थी, तो ये लॉर्ड कॉर्नवालिस हमने पढ़ रखा है, इनके द्वारा बंगाल बिहार में सेवनटीन नाइन्टी थ्री में जो था वो ये की गई थी। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं, यहाँ पर बोलते हैं Claudine Goldin receive the Nobel Memorial Prize in economic science for the work of. देखो जब नोबेल प्राइज़ मिले थे ना तो मैंने एक ही चीज़ के ऊपर फोकस किया था, क्लाउडिन गोल्डिन, और मैंने उस टाइम ये भी कहा था कि हंड्रेड परसेंट श्योर ये क्वेश्चन पूछा जाएगा exam में, इनको क्यों ये अवार्ड दिया गया है। तो हमने क्या पढ़ा था कि इनको ये नोबेल प्राइज़ जो इकॉनमी में मिला है ये क्यों मिला है। इन्होंने जो रिसर्च किया था वो मैन का जो हिस्टोरिकल एंड कंटेम्प्रेरी रोल है लेबर मार्केट में, श्रम बाजार में महिलाओं की जो ऐतिहासिक और समकालीन भूमिका है उसके लिए इनको ये अवार्ड मिला था। ऑप्शन बी जो है वो इसका सही आंसर हो जाएगा, ये बिल्कुल सही आंसर है। तो ये क्वेश्चन भी हमने डिस्कस किया हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं, यहाँ पर बोलते हैं the Prime Minister India Techade vision aims to making India the fastest growing innovation economy in the world. अगले में बोलते यहाँ पर बोलते हैं कि प्रधानमंत्री का जो इंडिया टेकेड विजन है उसका लक्ष्य ये है कि भारत को दुनिया में सबसे तेज़ी से बढ़ने वाली जो नवप्रथम अर्थव्यवस्था है वो बनाना है। दूसरे में बोलते हैं the golden partnership artificial intelligence summit 2023 was hosted in Delhi. तो बोलते हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शिखर सम्मेलन 2023 पर जो वैश्विक साझेदारी हुई वो दिल्ली में की गई। दूसरी स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही दी गई है, ये हमने पीजीटी पेपर वन की टेस्ट सीरीज में डिस्कस कर रखी है। तो ये दूसरी स्टेटमेंट आप बिल्कुल सही कर देते हैं। और देखो इंडिया का जो ये प्राइम मिनिस्टर के द्वारा टेकेड विजन जो है वो लॉन्च किया गया है ना, इसका एम देखो इस तरह से है कि इसमें नाम से पता चल रहा है कि टेक दिया गया है तो सेमीकंडक्टर टेक्नोलॉजी से रिलेटेड होगा। इकॉनमी इस तरह से ये नहीं है तो पहली स्टेटमेंट गलत हो जाएगी, दूसरी सही है। तो statement one is incorrect and statement two is correct, option D जो है वो सही आंसर यहाँ पर दिया गया है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं which of the following policies has not been initiated by the NDA government headed by prime minister Narendra Modi. देखो हम एक एक योजना की बात करेंगे कि कब कब लॉन्च की गई थी, क्योंकि क्वेश्चन में वही पूछा गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जो नेतृत्व वाली एनडीए सरकार है उसके द्वारा कौन सी नीति शुरू नहीं की गई है। सबसे पहले है स्टार्टअप इंडिया, इसको 2016 में जो था वो लॉन्च किया गया था, ये हमने पढ़ा है। दूसरा है अटल इनोवेशन मिशन, इसको भी 2016 में ही जो था वो लॉन्च किया गया था। और तो ये जो नेशनल इनोवेशन काउंसिल था ये 2010 में जो था वो स्थापित किया गया था। और आगे है आर के वी वाई रफ्तार, इस तरह से ये आपने बहुत बार हमारा हिमाचल का जो इकोनॉमिक सर्वे होता है वहाँ पर भी पढ़ा होगा।
तो ये 2018-19 में जो था वो स्टार्ट हुआ था। तो इस हिसाब से देखेंगे तो ऑप्शन सी सही आंसर है। Setting up of national innovation council जो है ये एनडीए गवर्नमेंट के कार्यकाल का नहीं आता, तो ये भी बिल्कुल सही आप करके आते। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं, ये भी हमने पढ़ रखा है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बोलते हैं in which country B A P S Swami Narayan Mandir was inaugurated by prime minister Narendra Modi in February 2024। अभी की उत्तीर्ण सीरीज देखना, हमने यूएई का क्वेश्चन पढ़ा था, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब गए थे। ऑप्शन बी जो है वो यूएई, आपने हंड्रेड परसेंट श्योर ये ठीक किया होगा, मैं मान सकता हूँ कि कभी गलत कर ही नहीं सकते। और जो मैंने कल वीडियो डाली है ना एक मॉर्निंग में, उसमें भी देखना ये हमने क्वेश्चन डिस्कस किया है कि पहला हिंदू ट्रेडिशनल टेम्पल अभी कहाँ पर इनॉग्रेट किया गया है, तो यूएई में किया गया है, तो ये भी आपका सही होगा। अगले क्वेश्चन में देखें क्या बोलते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 में यहाँ पर देखें, यहाँ पर देखें, यहाँ पर बोलते हैं कि जो उभरती जनरेटिव एआई है उसमें जो है वो बोलते हैं कौन सा टूल ऐसा है जो टेक्स्ट इनपुट के आधार पर जो है वो यथार्थवादी तस्वीरें तैयार कर देता है, मतलब रियलिस्टिक सी फोटोज जो है वो तैयार कर देता है। तो ये होगा DALL E, DALL E option B जो है वो इसका सही आंसर हो जाएगा। तो थोड़ा सा टेक्निकल सा क्वेश्चन था। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं when did the parliament passed the public examination, public examination जिसको प्रिवेंशन अनफेयर मीन्स बिल 2024 भी कहा गया। अब देखो इसमें क्या कहा गया है, इसमें कहा गया है कि सार्वजनिक परीक्षाओं में अनुचित साधनों का उपयोग में जो है वो रोकथाम लाई जाएगी, साथ में कड़ी कार्रवाई जो है वो की जाएगी। ये जो है वो कब पास किया गया था बिल, ये फरवरी महीने में किया गया था, पर याद होना चाहिए था एग्जैक्टली फरवरी 9 2024 को 14 एक्शंस के तहत, 14 कार्रवाई के तहत ये किया गया था, ये आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन HIMACHAL GK का चलता है। HIMACHAL GK के आसान ही क्वेश्चन थे, बोलते हैं मतलब स्टार्टिंग कर लेते हैं आप 50% कवर आसान से। बोलते हैं which of the following river does not pass through Himachal Pradesh. Jhelum नदी का कोई लेना देना नहीं है हिमाचल प्रदेश से, ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। अब देखो पीजीटी PAPER 1 की टेस्ट सीरीज आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी, पीजीटी वहाँ से प्रैक्टिस आपकी अच्छी खासी हो जाएगी और मेन टारगेट वही है प्रैक्टिस करना ताकि क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएँ। तो पीजीटी PAPER 1 की टेस्ट सीरीज अगर आपको प्रैक्टिस करनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में उसके लिंक दिए गए हैं, वहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। और टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने के बाद टेस्ट सीरीज ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लेना। क्वेश्चन नंबर 17 देखिए क्या बोलते हैं, बोलते हैं स्टेटमेंट 1 स्टेटमेंट 2 बताई गई है। बोलते हैं नाटी के बारे में दिया गया है कि नाटी नृत्य जो है वो दुनिया में सबसे बड़े लोक नृत्य के रूप में Guinness book of world record में शामिल हो चुका है, हमने बहुत बार पढ़ा है कि हो चुका है। आगे बोलते हैं कुल्लू नाटी जो है ये कुल्लू नाटी नृत्य दशहरा पर किया जाता है और भगवान कृष्ण के जीवन और गोपियों के साथ उनकी रासलीला से संबंधित कहानियों को दर्शाया जाता है। बिल्कुल सही बात है, तो दोनों ही स्टेटमेंट सही दी गई हैं। ऑप्शन ए कथन एक भी सही है, कथन दूसरा भी सही है। अगला क्वेश्चन भी आसान ही था, बोलते हैं इंडियाज फर्स्ट जो जनरल इलेक्शन हुए थे 1951-52 में, बोलते हैं वहाँ पर निम्नलिखित लोगों द्वारा वोट डालने के साथ शुरू की गई थी। तो ये कहाँ पर की गई थी? ये की गई थी चीनी पांगी तहसीलों में। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। तभी तो, तभी तो हम क्या पढ़ते हैं बार बार कि श्याम शरण नेगी जो भारत के सबसे पुराने मतदाता के रूप में जाने जाते थे, तो उनका हम पढ़ते थे तो वो किन्नौर से चीनी तहसील से ही उस टाइम आते थे, तो उनका हमने पढ़ा है, तो आप बिल्कुल सही इस क्वेश्चन को करते उसी हिसाब से। अगला क्वेश्चन भी आसान ही था, बोलते हैं in which year date Himachal Pradesh was organised as chief commissioner province, how many hill princely states are merge. तो बोलते हैं हिमाचल प्रदेश जब मुख्य आयुक्त के रूप में बना था, कब बना था? पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को बना था। ऑप्शन ए सही आंसर। कितने प्रिंसली स्टेट हुआ करते थे? तो तीस छोटी बड़ी रियासतों को मिलाकर बनाया गया था, ये भी हमने पढ़ा है, ये भी स्टेट क्वेश्चन आप सही कर कर आते हैं। अगला बीसवां क्वेश्चन देखें, इसमें बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश असेंबली ने जो है वो पंचायती राज एक्ट 1994 को जो है वो इम्प्लीमेंट किया है 23 अप्रैल 1994 को, बिल्कुल सही बात है, इसी दिन जो है वो किया है। अब इसका एक यहाँ पर 97 डी सेक्शन भी जो है वो दिया गया है। देखो 97 डी सेक्शन क्या ये बात करता है शेड्यूल्ड कास्ट के रिजर्वेशन के बारे में विलेज ब्लॉक लेवल पर, या फिर कुछ और बात करता है। देखो ये सेक्शन किसके बारे में बात करता है मैं आपको बताऊं। 97 डी जो है वो बात करता है रिजर्वेशन की ग्राम पंचायतों में, पंचायत समितिज़ में, और इसमें जो है वो बात की गई है कि जो रिजर्वेशन होगा वो शेड्यूल ट्राइब को दिया जाएगा और ये less than one half of the total number of seats नहीं होगा। तो शेड्यूल ट्राइब यहाँ पर होना था, शेड्यूल कास्ट नहीं होना था। Statement one is correct, two is incorrect, option B सही आंसर होगा। ट्रिकी क्वेश्चन था थोड़ा। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या बोलते हैं यहाँ पर। अगले क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो इस क्वेश्चन को पेंडिंग ही रखते हैं, आंसर की आने पर ही देखेंगे। उससे अगला क्वेश्चन देखें, यहाँ पर दिए गए है कि हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और उनका टेन्योर मैच करना है। तो एक जो हमने यहाँ देखें बोलते हैं what is the percentage of flora species which are endemic to Himachal and characteristics of western Himalaya flora. तो बोलते हैं हिमाचल प्रदेश में पाई जाने वाली स्थानीय पेड़ पौधों की वनस्पतियाँ जो पश्चिमी हिमालय में भी पाई जाती हैं वो कितने परसेंट है? वो नाइन्टी फाइव परसेंट है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होना था। आगे बोलते हैं हिमाचल जो है वो कौन से सिस्मिक जोन में पड़ता है? तो हमने पढ़ा है कि हिमाचल जो है वो चौथे चौथे पाँचवें सिस्मिक जोन में पड़ता है, तो ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा इसका। आगे बोलते हैं यहाँ पर कि ड्यूरिंग 1952-56 हिमाचल प्रदेश जो लेजिस्लेटिव असेंबली के कुछ यहाँ पर एक्ट दिए गए हैं, इसमें जो है वो बोलते हैं कि कौन सा एक्ट ऐसा है जो जो है सोशियो इकोनॉमिक जो डेवलपमेंट है उसमें लेस एम करता है। वैसे तो मैं इसमें मान के चलूँगा ऑप्शन बी को, परंतु फिर इसको चेक करेंगे हम आंसर की आने पर, उसको पेंडिंग ही रखते हैं तब तक। अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन में यह बोलते हैं चूज़ द इनकरेक्ट स्टेटमेंट, आपको गलत स्टेटमेंट जो है वो फाइंड करनी है। तो यहाँ पर जैसे ही आप सभी स्टेटमेंट को पढ़ते हैं तो श्रीखंड का जो ऑप्शन बी है ना ये आपका गलत हो जाता है। श्रीखंड की जो ऊंचाई है ना वो अठारह हज़ार छः सौ छब्बीस फीट के आसपास नहीं है। और यहाँ पर लिखा गया है कि पंद्रह बीस के क्षेत्र में जो है वो स्थित ये चोटी है। इसमें जो है वो शिव की सोने की आकृति है जिसमें जिसके समक्ष भक्त भक्त जो है वो चर्च का कब्जा लाते। तो देखो ये ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा क्योंकि ये स्टेटमेंट सही नहीं दी गई है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं बोलते हैं कि इस मुगल शासक के समय में कांगड़ा में हमें पहली बार नई सांस्कृतिक पहचान का ऐसा मिश्रण मिलता है जिसमें पारंपरिक भारतीय संस्कृति तथा फारसी कोर्ट लाइफ, अदालती जो जीवन था उसका एक अद्भुत मिश्रण जो है वो देखने को मिलता है।
तो देखिए वैसे तो इसका अकबर सही आंसर होना चाहिए, परंतु फिर भी आंसर की आने पर इस क्वेश्चन को चेक ज़रूर करेंगे हम। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या दिया गया है। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, यहाँ पर बोलते हैं, यहाँ पर चूज़ द करेक्ट स्टेटमेंट. तो पहली स्टेटमेंट में बोलते हैं in Himachal Pradesh about sixty percent of total cultivation area is rainfed, कि हिमाचल में लगभग जो है वो कुल कृषि योग्य भूमि जो है वो साठ परसेंट है। देखो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर कि हिमाचल प्रदेश में जो कुल कृषि योग्य भूमि है वो साठ परसेंट जो है क्या वर्षा सिंचित है। देखो ये साठ परसेंट नहीं है, ये अस्सी परसेंट जो है वो आती है, तो पहली स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। आगे बोलते हैं कि सिरमौर जिले में सबसे अधिक वर्षा होती है, चंबा, कांगड़ा, मंडी जो है वो इसके बाद आते हैं। हमने क्या पढ़ रखा है कि कांगड़ा में सबसे ज़्यादा वर्षा जो है वो होती है और कांगड़ा के बाद जो है वो चंबा, सिरमौर और मंडी आते हैं, तो ये भी गलत हो जाएगी। तो दोनों स्टेटमेंट्स जो है वो गलत दी गई हैं, option B both one and two are incorrect सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं arrange the following district of Himachal Pradesh in ascending order in term of their contribution in fruit production. तो बोलते हैं कि हिमाचल प्रदेश में जो फल उत्पादन है 2020-21 में उसका योगदान बताना है आपको और ये बढ़ते क्रम क्रमानुसार जो है वो बताना है। देखिए इन टर्म ऑफ परसेंटेज अगर हम बात करेंगे तो शिमला डिस्ट्रिक्ट में कितनी परसेंटेज फ्रूट क्रॉप जो फ्रूट जो क्रॉप है वो है, शिमला में 21.56 है, 21.56। उसके बाद मंडी डिस्ट्रिक्ट की अगर हम बात करते हैं तो मंडी डिस्ट्रिक्ट में 16.17% है। उसके बाद अगर हम कुल्लू डिस्ट्रिक्ट की बात करते हैं तो यहाँ पर 13.54% है और उसके बाद अगर हम किन्नौर डिस्ट्रिक्ट की बात करते हैं तो किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में जो है ये 5.59 है, ये परसेंटेज है 5.59%। अब आपको बताना है ये बढ़ते क्रम में, बढ़ते क्रम में सबसे कैसे आ जाएगा ये, ये आ जाएगा सबसे पहले चौथा, उसके बाद तीसरा, उसके बाद दूसरा, उसके बाद पहला। तो चौथा, तीसरा, दूसरा, पहला, ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। ये ऑर्डर जो है वो सही दिया गया है यहाँ पर। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं according to periodic labour force survey 2021-2022 the unemployment rate in Himachal Pradesh stood at. तो ये मिशन एलाइड में डिस्कस हो चुका है कि 2021-22 का जब हमने इकोनॉमिक सर्वे पढ़ा था तो अनएम्प्लॉयमेंट रेट यहाँ पर चार परसेंट था, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। गिरिराज में भी शायद डिस्कस हुआ है और मिशन एलाइड में तो ये डिस्कस हुआ ही है। और देखो जब हमने ALLIED SERVICES की टेस्ट सीरीज में डिस्कस ये क्वेश्चन किया था तो हमने हिमाचल का अनएम्प्लॉयमेंट रेट भी जाना था, हमने जो था वो बाकी डिस्ट्रिक्ट्स का अनएम्प्लॉयमेंट रेट, बाकी स्टेट्स का अनएम्प्लॉयमेंट रेट भी जाना था। इंडिया का 4.1 था और हिमाचल का 4% था। अब चलते हैं इंग्लिश के क्वेश्चन 31 में बोलते हैं जयवीर फेल ऑफ होगा ओ डबल एफ यहाँ पर द चेयर. और अगले में बोलते हैं one should do one's duty, option A सही आंसर हो जाएगा। आगे अपोजिट इन मीनिंग आपको बताना है तो फियास्को का बताना है, इसका होता है जो अपोजिट मीनिंग होता है सक्सेस, ऑप्शन सी सही आंसर है। कंपैशन, कंपैशन का जो अपोजिट मीनिंग होगा वो क्या होगा, इनडिफरेंस इसका अपोजिट मीनिंग होगा। कंपैशन का देखो मिलते जुलते हैं सिंपैथी भी, एम्पैथी भी, हार्डशिप भी, परंतु इनडिफरेंस इसका अपोजिट होगा। आगे आपको एरर बताना है इसमें, तो एरर कौन सा होगा, ये होगा option C the fraud cases have been, ये जो है वो यहाँ पर एरर है। उससे अगले में देखेंगे एरर तो यहाँ पर होगा finance ministry was not, was नहीं होगा वर होगा यहाँ पर, तो ये भी जो है वो एरर है यहाँ पर। आगे दिया गया है यहाँ पर आपको क्या करना है, जो सही यहाँ पर वर्ड फिट होता है वो बताना है। तो यहाँ पर बोलते हैं medicine prescribed by the doctor in consider to be in the dash which cure all disease. तो पेनेसिया इसका हो जाएगा, यानी कि रामबाण होगा ये, जो सभी हो, सभी डिसीज़ के लिए होता है एक तरह से रामबाण जिसको बोलते हैं। बोलते हैं one who is a great lover of books, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बिब्लियोफाइल बोलते हैं। ऑप्शन डी सही आंसर है। I think ये पीजीटी की टेस्ट सीरीज में डिस्कस हुए हैं क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारे पास ईडियम है, यहाँ पर बोलते हैं हरिक्लियन टास्क, ये क्या होता है, ये वेरी डिफिकल्ट होता है। ऑप्शन डी सही आंसर है। और आगे बोलते हैं fair and square, fair and square का अपराइट ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं जी हिंदी के क्वेश्चन। हिंदी के क्वेश्चन में देखिए सबसे पहला 41 नंबर क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं किस विकल्प के सभी शब्द पर्याय के रूप में उपयोग होंगे, यानी कि पर्यायवाची के रूप में कौन कौन से उपयोग हो जाएंगे। सीधी सी बात थी, सदन, निलय, निकेतन, मंदिर, धाम, ये एक ही होते हैं। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर होना था इसका। आगे बोलते हैं निम्नलिखित में से कौन सा कारकों के में जो है वो उपयुक्त है। तो कारक की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, तो पहला देखिए यहाँ पर होता है यह गाड़ी बनारस से आ रही है, तो बनारस से आ रही है मतलब यहाँ पर बिछड़न हो रहा है, तो करण तो नहीं होगा यहाँ पर। बोलते हैं यह कोष देखता है, संप्रदान भी नहीं होगा यहाँ पर। तो यहाँ पर ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। रचना अपने मित्र को उपहार भेजेगी, ये कर्म कारक जो है वो यहाँ पर आ जाता है। उससे आगे है मेरे मित्र ने मुझसे कुछ नहीं कहा, यहाँ पर अपादान तो बिल्कुल नहीं आएगा। अपादान में अलग होना होता है तो अपादान तो पहले में आएगा, यहाँ पर ये भी नहीं होगा। तो इस हिसाब से ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं सचिन आता होगा वाक्य का काल है, तो सचिन आता होगा इस वाक्य में कौन सा काल इस्तेमाल हुआ है। आता होगा जब यहाँ पर लगा है तो सामान्य भविष्य ही होना चाहिए, ऑप्शन सी हम सही मान के चलेंगे। अगला 44 देखिए क्या बोलते हैं, बोलते हैं निम्नलिखित में से, अब देखो किसी भी क्वेश्चन के आंसर में डाउट होता है ना तो TELEGRAM पर तो मैं अपडेट दूंगा ही दूंगा, साथ में कमेंट में भी पिन करने की कोशिश करूंगा, TELEGRAM पर भी अपडेट मिल जाएगी, आंसर की आने पर भी हम डिस्कस कर लेंगे। आगे बोलते हैं निम्नलिखित में से निश्चित संख्यावाचक विशेषण का भेद है। तो संख्यावाचक की अगर हम बात करते हैं तो क्रमवाचक तो यहाँ पर नहीं होगा, नहीं है, क्योंकि यहाँ पर नहीं है बोला गया तो संख्यावाचक में क्रमवाचक तो आएगा, आवृत्तिवाचक भी आएगा, परिमाण बोध भी आएगा और प्रत्येक बोधक नहीं आएगा। यहाँ पर ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। फिर आगे बोलते हैं माँ आ जाती तो मैं चलता, यह कौन सा वाक्य होगा। देखो ये मिश्र वाक्य हो सकता है, ऑप्शन सी। सरल वाक्य ये नहीं है, संयुक्त वाक्य भी ये नहीं है, त्रुटि भी इसमें कोई नहीं है, तो मिश्र वाक्य ये हम मान के चले हैं। आगे बोलते हैं समालोचन में है, तो समालोचन में एक उपसर्ग और एक प्रत्यय होता है, ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं व्याकरण की दृष्टि से उपयुक्त वाक्य इनमें से कौन है। तो व्याकरण की दृष्टि से अगर हम उपयुक्त वाक्य देखेंगे तो मैं गुरुजन को नित्य प्रणाम करता हूँ, ये सही होगा, ऑप्शन सी सही आंसर है। आगे बोलते हैं 48 में बोलते हैं कर रहा हूँ ना, इस वाक्य में अव्यय है, तो कर रहा हूँ मैं निश्चय के अर्थ में है, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है जी। तो अगले 49 में बोलते हैं गांधी जी हमारे राष्ट्रपिता हैं, आपका जन्म पोरबंदर में हुआ था।
उपयुक्त उद्धरण में आया सर्वमा सर्वनाम जो है वो कौन सा है? तो इसमें सर्वनाम की अगर हम बात कर, बात करेंगे तो निजवाचक यहाँ पर आएगा, ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। फिफ्टी में बोलते हैं किस वाक्य के साथ शब्द का संज्ञा के रूप में उपयोग हुआ है? तो देखो यहाँ पर अगर हम बात करें शब्द का संज्ञा के रूप में उपयोग हुआ है तो मे बी ऑप्शन बी हो सकता है इसका। अगर डाउट है तो ऑप्शन ए बी में है, तो ऑप्शन बी हम सही मान के चल रहे हैं क्योंकि ज़्यादा सही ये लग रहा था और बाकी तो हम नहीं मानेंगे कोई भी। बाकी आंसर की आने पर तो मैंने बताया ही है। ALLIED SERVICES की टेस्ट सीरीज प्रैक्टिस करनी है क्योंकि बहुत सारी हेल्प यहाँ पर भी वहाँ से मिली है, पीजीटी PAPER 1 की टेस्ट सीरीज से मिली है, तो इनके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिए गए हैं। देखो प्रैक्टिस ही जो है वो सबसे बड़ा एक सफलता की कुंजी के रूप में यहाँ पर काम करेगा। अगर कोई की है तो वो प्रैक्टिस ही है, जितनी प्रैक्टिस आप करेंगे उतनी ही आपकी हेल्प होगी और उतनी ही एक्यूरेसी जो है वो क्वेश्चंस में आएगी। तो वो आप पर डिपेंड करता है आप बातों को कैसे समझते हैं। बाकी TELEGRAM का मैंने बता दिया है, at the rate all exam thirty one करके सर्च करना, आपको हमारा TELEGRAM चैनल मिल जाएगा। That's all for today, thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.